नमस्कार दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो चयनित शिक्षकों के लिए भी महत्वपूर्ण है और जो अचयनित हैं, जो शिक्षक बनने वाले हैं, उनके लिए भी महत्वपूर्ण है, क्योंकि उनसे संबंधित जो सुनवाई है वो माननीय supreme court में चल रही है। आप देख पा रहे हैं Umesh Chandra versus state of UP, ये अभी मामला पेंडिंग है और कल ये मामला लगा हुआ था, लेकिन एक केस की वजह से कल मामले का नंबर नहीं आया था, जिसकी अपडेट मैंने पोस्ट के माध्यम से दे दी थी। और अगली जो डेट लगी थी वो आप देखेंगे तो आज की डेट लगी थी, ये देखिए आज की डेट लगी थी उनतीस आठ दो हज़ार चौबीस, एक सौ दस नंबर पर यह मामला लगा था, यानी कि दस नंबर पर फ्रेश केस सुनने के बाद दस नंबर पर यह मामला सुना जाना था, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एक बड़ी अपडेट आ चुकी है, बड़ा परिवर्तन यहाँ पर आ चुका है आज की सुनवाई को लेकर, क्योंकि ये जो आप देख रहे हैं ये अभी स्क्रीनशॉट जो है वो आज का है और आज एक बार पुनः जो है सुनवाई नहीं हो पाई। जी हाँ, एक मामला है 101 नंबर पर था जो कि लंच शुरू होने से पहले भी सुना गया, लंच की बाद भी सुना गया, जिसके कारण जो अन्य मामले हैं वो नहीं सुने जा सके, ठीक, ये चीज़ें रही हैं। लेकिन जानकारी ये मिली है कि कुछ अधिवक्ताओं के माध्यम से केस को मेंशन करवाया गया तब जब कोर्ट उठ गई। अगर मेंशन नहीं भी कराया गया तब भी आज के जो मामले थे उन्हें कोर्ट ने एक हफ्ते बाद के लिए लिस्ट किया है। तो ये अक्षय कुमार और उमेश चंद्र सब एक ही याचिकाएं हैं, ये तो आपको पता ही है, कनेक्टेड अपील है। तो अगर आप यहाँ पर लिस्ट चेक करेंगे तो ये मामला जो है वो अब सुना जाएगा, ये देखिए चार नौ दो हज़ार चौबीस को, देखिए final hearing list on date चार नौ दो हज़ार चौबीस, यानी कि चार सितंबर को, ठीक है, ये मामला अब दोस्तों सुना जाएगा। अब ये मामला कल नहीं सुना जाएगा, अब चार पाँच दिन बाद सुना जाएगा, चार तारीख को। और अगर उस दिन सुनवाई होती है तो जो भी अपडेट्स होंगे हम आपको बता देंगे, किस नंबर पर सुनवाई होगी उसकी हम पोस्ट के माध्यम से भी अपडेट दे देंगे या वीडियो के माध्यम से दे देंगे, उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो अगला जो डेट है, अगली जो डेट है वो आपकी चार नौ दो हज़ार चौबीस की है। चार सितंबर को ये मामला अब सुना जाएगा बारह हज़ार चार सौ साठ का। और ये मामला सुना जाना इम्पोर्टेंट इसलिए है क्योंकि अभी छह सौ लगभग सीटें बची, छह सौ प्लस हैं, तो उन सीटों पर भी कुछ अन्य शिक्षकों को नियुक्ति मिलनी चाहिए। उसके लिए मामला निस्तारित होना ज़रूरी है और वहाँ से कुछ ना कुछ लाभ जरूर देखने को मिलेगा। अब बात कर लेते हैं कि चयनित शिक्षकों के लिए क्या है।
तो देखिए, चयनित शिक्षकों के लिए क्या है, उनकी नियुक्ति हो चुकी है, वो अपने विद्यालय में कार्य करने लगे हैं, सब कुछ सही चल रहा है। अब उनको इंतज़ार है अपने वेतन का, अपनी सैलरी का। तो उसको लेकर ये लेटर कल ही भेजा गया था और ऑनलाइन व्हाट्सएप के माध्यम से सचिव सर को रिसीव कराया गया था। और आज ये लेटर 28 अगस्त 2024 को, ये देखिए यहाँ पर यहाँ पर सिग्नेचर वगैरह है, ठीक है, मोहर वगैरह है ये, ठीक है। कल ऑनलाइन भेजा गया था 28 तारीख को और आज उनतीस तारीख को इसे रिसीव भी कराया गया है वहाँ पर ऑफलाइन माध्यम से, जहाँ पर दोस्तों ये निवेदन किया गया है कि एक जुलाई को समस्त शिक्षकों की नियुक्ति हुई है। पूरे दो महीने बीत चुके हैं, लगभग कुछ दिन बचे हैं, ठीक है, पूरे दो महीने बीत चुके हैं, लेकिन अभी तक अगले महीने भी वेतन शिक्षकों का आएगा कि नहीं आएगा, इसको लेकर किसी भी प्रकार की कोई कार्रवाई देखने को नहीं मिली। कुछ एक आध जिलों में वेतन की प्रक्रिया शुरू हुई है, जैसा कि आपने देखा है, चाहे वो बाराबंकी हो, उन्नाव हो, ठीक है, एक आध जिले और हैं जहां पर कुछ लगभग 200 शिक्षकों के वेतन रिलीज करने के आदेश आए हैं, ठीक है, महाराजगंज का है, शायद कहीं का है, तो कुछ चार पांच जिलों में ये प्रक्रिया हुई है, लेकिन अन्य जिलों में ऐसी कोई प्रक्रिया नहीं हुई। इसको लेकर यहाँ पर निवेदन किया गया है, आप देख सकते हैं बारह हजार चार सौ साठ Shikshak Bharti से संबंधित सचिव सर के माध्यम से एक आदेश जारी किया जाए बीएसए सर को, बीएसए मैम को, कि मतलब इन शिक्षकों का जो वेतन है वो रिलीज कर दिया जाए। कुछ डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करके, जैसे हाई स्कूल इंटर करके और आपका बीटीसी करके, आपका टेट करके, क्योंकि ये प्रक्रियाएं ऑनलाइन है। ये करने के बाद एक स्टैम्प ले लिया जाए, एक स्टैम्प पेपर पर लिखवा लिया जाए कि अगर डॉक्यूमेंट्स में कोई भी कमियां पाई जाती हैं तो आगे वेतन आपका बाधित होगा। ये सभी चीज़ें करते हुए यहाँ पर जो है वेतन रिलीज किया जाए, ठीक है। तो इसको लेकर ये चीज़ें देखने को मिली हैं, रिसीव कराया गया है और उम्मीद है इस पर कुछ लोग जो है जल्दी ही सचिव सर से मुलाकात भी करेंगे और वहाँ से भी जानकारी देखने को आपको मिल जाएगी, वहाँ से भी चीज़ें देखने को मिलेंगी। वैसे ज़्यादातर चांस ये हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा ज़िलों में जो भी चीज़ें देखने को मिल रही हैं, जैसा कि अभी सीतापुर में आज लोगों ने बात की है, गोंडा में आज लोगों ने बात की है, समाचार पत्र में भी आया होगा, आपने ज़रूर देखा होगा, वहाँ पर भी इसे सब साफ कहते हुए दिख रहे हैं। उन्होंने उनका एक कथन है, साफ कहते हुए वहाँ पर दिख रहे हैं कि हमारा जो कार्य है पूरी तरह से चल रहा है वेरिफिकेशन का, और सितंबर महीने में हम सैलरी से संबंधित सभी कार्य जो है शिक्षकों का पूर्ण कर लेंगे और अक्टूबर में एक से पाँच तारीख में उनका वेतन रिलीज कर देंगे। जी हाँ, ऐसा उन्होंने एक समाचार पत्र में बातचीत करते हुए कहा है, ठीक है। और अभी अगर मुझे कटिंग मिलती है तो मैं आपको दिखा भी देता हूँ।
तो दोस्तों जो है उसमें उनके माध्यम से इस चीज़ का जिक्र किया गया है। अभी वो मुझे प्राप्त नहीं हुई, यानी कि अभी दिख नहीं रही है, वरना मैं अभी आपको तत्काल वो चीज़ें दिखा देता इसी वीडियो में, लेकिन ऐसा उन्होंने कहा है। इसके अलावा अन्य ज़िलों से भी ये जानकारी मिल रही है कि अक्टूबर महीने में लगभग लगभग ज़िलों का वेतन रिलीज हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि वेरिफिकेशन का कार्य लगभग सभी ज़िलों में चल रहा है। कुछ ज़िलों में शुरू हो चुका है, कुछ ज़िलों में पूर्ण होने वाला है। तो उसके बाद सितंबर महीने में आपके अकाउंट से संबंधित जो भी सैलरी से संबंधित जो भी कार्रवाई है वो विभाग के माध्यम से की जाएंगी, क्योंकि वेरिफिकेशन के बाद सैलरी से संबंधित भी कार्रवाई की जाती है, तो वो कंप्लीट कर दी जाएंगी सितंबर महीने में। और 20 सितंबर के बाद, 20 सितंबर के बाद कभी भी इससे संबंधित हर ज़िले में आदेश आ जाएगा कि इतने इतने लोगों का वेतन रिलीज किया जाए। और फिर ऐसा ऐसा आदेश जिन जिन जिलों में आएगा, जैसा कि बाराबंकी का आया है, आपने देखा होगा, उन्नाव का आया है, महाराजगंज का, जहाँ जहाँ भी आया है तो आदेश आया होगा, उसमें शिक्षकों के नाम आए होंगे। तो जिन जिन जिलों में ऐसे आदेश आते जाएंगे उनका जो वेतन है वो अक्टूबर महीने में आ जाएगा। तो जिन जिन जिलों का आगे आदेश देखने को मिलेगा उन सभी की जानकारी हम आपको वीडियो के माध्यम से देते रहेंगे। इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि 12,460 Shikshak Bharti से संबंधित अन्य बहुत सारी जानकारियां अभी आगे देखने को मिलने वाली हैं, जो कि समय समय पर आएंगी, तो उसकी जानकारी आपको मिलती रहे। खास तौर पर जो वो शिक्षक हैं जो अभी चयनित नहीं हुए हैं, 3rd Counseling का इंतज़ार कर रहे हैं, तो उनके लिए महत्वपूर्ण है चीज़ें जानना कि क्या चीज़ें चल रही हैं। सरकार प्रयास कर रही है, ऐसी भी जानकारी है और उम्मीद है कि इसमें अभी एक 3rd Counseling देखने को मिलेगी। वो याची लाभ भी हो सकता है, यह पूरी तरह से ओपन 3rd Counseling भी हो सकती है, जिसमें जो भी बचे लोग हैं उनको मौका मिल सकता है कुल लगभग 600 प्लस पदों पर। दोनों चीज़ें, दोनों स्थितियां बन सकती हैं, लेकिन वो सुनवाई के बाद ही होगा। अब आपके मन में बहुत सारे लोगों का सवाल रहता है सर कब तक हो जाएगा, तो देखिए इसमें कुछ कहा नहीं जा सकता, सुनवाई पर डिपेंड करता है। देखिए 2 तारीखें लगी, दोनों में सुनवाई नहीं हुई, तो जब सुनवाई हो जाएगी उस पर जज साहब अपना फाइनल ऑर्डर दे देंगे। जब ये फाइनल ऑर्डर हो जाएगा, इस पर याद रखिएगा, तभी अब ये भर्ती आगे बढ़ पाएगी 3rd Counseling के लिए जैसे भी, ठीक है। तो फाइनल ऑर्डर का इंतजार करना होगा, इंतजार करते हैं 4 सितंबर का, और उस दिन जो भी अपडेट आएगी हम आपके साथ शेयर कर देंगे। धन्यवाद।